श्वागत है भई स्वागत है मैं आदर्निय पुधान मंत्री से निवेजन करूँगा कि वो देश को संबोधित करे आदर्निय पुधान मंत्री भारत माता की भारत माता की जए जगनात जए जगनात आपका ये असने आपका ये प्यार इस आफिरवात के लिए मैं सभी देश वाश्यों का रनी हूँ आज बड़ा मंगल है और इस पावन देन एंडिय की लगातार तीसरी बार सरकार बनने तय है हम सभी जनता जनारदन के बहुत आभारी हैं देश वाश्यों ने भाजबा पर एंडिय पर पूर्ण विश्वास जताया है आज की ये विजय दुनिया के सबसे बड़े लोग कंत्र की जीत है ये भारत के समिधान पर अटूट निष्ठा की जीत है ये विख्सिद भारत के प्रण की जीत है ये सबका साथ सबका विकास इस मंत्र की जीत है ये एक सो चालीस करोण भारतियों की जीत है भाईवर बेनों मैं आज देश के चुनाव आयो का भी अभिनंदन करूंगा चुनाव आयो ने दुनिया का सबसे बड़ा चुनाव इतनी कुसलता के साथ संपन्द कराया करीब सो करोण मतदाता ग्याणा लाग पुलिंग स्टेशन डेड़ करोण मतदान कर्मी 55 लाग बोटिंग मशीने हर कर्मचारी ने इतनी प्रतंड गर्मी में अपने दाईत्व को बखुभी निभाया हमारे सुरक्षा कर्मीयों ने अपने कर्तव्य भाव का शांदार परिचे दिया भारत के चुनाव फोसिस चुनाव के इस पुरे सिस्टिम और चुनाव प्रक्रिया की क्रेडिबिल पर हर भारतिये को गर्व है इस केल पर चुनाव का इस एफिजन्सी के साथ चुनाव का दुनिया में कही कोई उदारन नहीं है और मैं देशवाचों को कहूंगा मैं इंफ्लियंसर्स को कहूंगा मैं ओपिनियन मेकर्स को कहूंगा कि भारत की लोकतंत्र में यह चुनावी प्रक्रिया की ताकत है एफिजन्सी है यह अपने आप में बहुत बड़ा गवरों का विशह है भारत की पहचान को चार चान लगाने वाली बात है और ऐसे जो भी लोग है जो दुनिया में अपने बात पहुचा सकते है उन सबसे मैं आगर करूंगा कि भारत के लोगतंत्र के सामर्थ को विश्व के सामने बड़े गर्व के साथ हमने पस्तूत करना चाहिए इस बार भी भारत में जितने लोगों ने मतदान किया वो अनेक बड़े लोगतंत्रिक देशों की कूल आबादी से भी ज़्यादा है जम्मू किश्मीर के मतदाताओं ने इस चुनाव में रिकार्ड वोटिंग कर अभूत्पुर्व उत्सा दिखाया है और दुनिया भर में भानत को बड़्याम करने वाली जो ताकते हैं उनको आइना दिखा दिया है मैं देश के हर मतदाता को जनता जनार्दन को विजय के इस पावन परवपर आदर पुर्वक नमन करता हूँ मैं देश बर के सभी बलो सभी उमिद्वारों का भी अभिनंदन करता हूँ सभी की सक्रिय भागिदारी के बिना लोग कंत्र की विराट सपलता संभव नहीं थी भाजपा के एंडिये के हर कारकर का साथी को भी मैं रज़य से धन्यवाद करता हूँ साथियों इस चुनाव के इस जनादेश के कई पहलू है 1962 के बाद पहली बार कोई सरकार अपने दो कारकाल पूरे करने के बाद तीसरी बार वापस आई है राज़ों में जहां भी विदान सभा के चुनाव हुए बहाँ पर अंडिये को भव्य विजय मिली है चाहे वो अरुनाचल प्रदेश हो आंद्र प्रदेश हो उडिसा हो या फिर सिक्किन और इन राज़ों में कॉंग्रेस का सुप्रा साफ हो गया है मेरे पाद डीटेल तो नहीं है लेकिन सायद उनको जमानत बचाना भी मुश्किल हो गया होगा भाज़पा उडिसा में सरकार बनाने जा रही है और लोग सबाज चुनाव में भी उडिसा ने बहतरीन प्रदर्शन किया है ये पहली बार होगा जब महा प्रभु जगनाती धर्ती पर बीजेपी का मुख्य मंत्री होगा बीजेपी ने केरला में भी सीड जीती है हमारे केरल के कारकरताओं ने बहुत बलिदान दिये है कई पीरियों से वो संगर्थ भी करते रहें जन सामान्य के सेवा भी करते रहें और पीरियों से मैं सालों से नहीं कह रहा हूँ पीरियों से जिस ख्षन का इंतजार किया वो आज सफलता को चूमने लगी है तेला जना में हमारी संख्या दो गुणा हो गई है मद्दप्रदेश, गुजरात, छतिशगार, दिल्ली, उत्राखन, हिमाचल ऐसे कई राज्यों में हमारी पार्टी ने लगभग क्लीन स्विप किया है मैं इन सभी राज्यों और अरुनाचल प्रदेश, ओडिसा, आंधर प्रदेश और सिक्किम विदान सभा के मद्दाताओं का भी विशेश आभार व्यक्त करता हूं मैं राज्यों की जनता को विश्वाद दिलाता हूं कि केंदर सरकार आपके विकास के लिए कोई कोर कसर बाकी नहीं छोड़ेगी आंधर प्रदेश में चंदर बाबु नायडू जी के नेत्रुत में एंडिये ने शांदार प्रदसन किया है बिहार में नितिश बाबु के नेत्रुत में भी एंडिये ने शांदार प्रदसन किया है साथियों दस वर्ष पहले देश ने बदलाव के लिए जनादेश दिया था तब देश ने हमें कि वो समय था देश निराशा की गर्थ में डूप चुका था 2013-14 का कालखंड देखिए देश निराशा की गर्थ में डूप चुका था फ्रेजाईल फायूद सब दोसे में नवाजा जाता था हर दिन अख़बारों के हेडलाइन गोटालों से भरी रहती थी देश की हुआ पुरी अपने भविश्य के सबस में आसंकित हो गई थी ऐसे समय देश ने हमें निराशा के गहरे सादर से आशा के मोती निकालने का जिम्मा सोपा था हम सभी ने पूरी इमांदारी से प्रयास किया काम किया दोजार उनीस में इसी प्रयास पर विश्वास व्यक्त करते हुए देश ने दोबारा प्रतंड जनादेश दिया इसके बाद एंडिये का दूसरा कारकाल विकास और विरासत की गारंटी बन गया दोजार चोबिस में इसी गारंटी के साथ हम जन जन का अशिरवाद लेने देश के कौने कौने में गये आज तीसरी बार जो आशिरवाद एंडिये को मिला है मैं इसके सामने जनता जनारदन के सामने बिनए भाव से नतमस्तक हुए साथियों आज का यह पल नीजी तोर पर मेरे लिए भी भावुक करने वाला पल है मेरी मा के जाने के बाद यह मेरा पहला चुनार था लेकिन सच मानिए देश की कोटी कोटी माता औ बहन औ बेटियों ने मा की कमी मुझे खलने नहीं दी मैं पुरे देश में जहां जहां भी गया माताओं बहनों बेटियों ने अभूत परवस्त ने और आशिरवाद दिया और यह आख़ों में नहीं दिख सकता है देश के इतिहास में महिलाओं द्वारा बोटिंग के सारे रकोर्ट तूड़ गए इस प्यार इस अपने पन को मैं शब्दों में बयान नहीं कर सकता यह मेरे भावा में है यह मेरे मन मस्तित के कौने कौने में रचा बसा है देश की कोटी कोटी माता और बहनों ने मुझे नई प्रेरणा दी है साथियों पिछले दस साल में देश ने बहुत बड़े फैसले लिए है राश्ट प्रथम की भावना हमें असामान ने लख्ष हादिल करने का होसला देती है यह हमें कुछ कर गुजनरे की इच्छा सक्ति उत्पन न करती है हमने दुनिया की सबसे बड़ी जन कल्यानकारी योजनाय चलाई आजादी के सत्तर साल बाग बारा करोड लोगों को नल से जल मिला आजादी के सत्तर साल बाग चार करोड गरीबों को पक्के घर मिले देश के असी करोड जरुवत मंदों को मुप्त राशन की सुविधा मिली करोडों गरीबों को पांच लाख उपे तक के मुप्त इलाज की सुविधा मिली राश्ट प्रसम की इसी भावना की वज़े से जम्मु कश्मीर से तिन सो सत्तर हटी GST और IBC जैसे रिफार्म हुए बैंकिंग रिफार्म हुए हमने राश्ट हित को हमेशा सबसे आगे रखा आप याद करिये कोरोना का इतना बड़ा संकट आया हमने वही फैसला लिया जो देश हित में था जन हित में था हमने हर दबाव से अलग हट कर कदम उठाया और इसी का नतीजा है आज भारत दुनिया की सबसे तेजी से विश्चित होती बड़ी इकोनोमी है राष्ट्र पथम की यही भावना भारत को आत्म निर्भर बनाएगी साथियों हमारे सामने एक महान संकल्प है विश्चित भारत का संकल्प दस साल के बार लगातार तीसरी बार जनता जनादन का प्यार उनका अशिरवार हमारा होस्ला बढ़ाता है हमारे संकल्प को नई मजबुती देता है नई उर्जा देता है हमारे विरोदी एक जूट होकर भी उतनी सीटे नहीं जीत पाए जितनी इस लोगसभा चुनाओं में अकेली बीजे भी ने जीती है में देश के कौने कौने में उपस्ति बीजे पी के कायर करताओं को कहूंगा आपकी महनत इतनी गर्भी में आपका बहाया पसीना यह मोदी को निरंतर काम करने की प्रेरणा देता है और मैं देश वासो के दुमारा दोहरा ना चाहता हूं अगर आप दस गंटे काम करेंगे तो मोदी अठारा गंटे काम करेंगा आप दो कदम चलेंगे तो मोदी चार कदम चलेंगा हम भारतिया मिलकर चलेंगे देश को आगे बढ़ाएंगे तीसरे कारखाल में देश बड़े फैसलों का एक नया अध्याय लिखेगा और ये मोदी की गारंटी है साथ्यों एंडिये सरकार की प्रतिमद्दता हमेशा ही समाज के हर छेत्र और हर वर्क के विकास की रही है बीते दस वर्चों में हमने पचीस करोर लोगों को गरीबी से बहार निकाला है और इसमें एक बड़ी संख्या एस्टी एस्टी ओबिसी की है हम तब तक नहीं रुकेंगे जब तक गरीबी बेश के अपीत का हिस्सा न हो जाए बुमेन लेट डवलप्मेंट हमारी सरकार के गवर्णनेंस मोडल के केंद्र में रहा है स्पोर्ट से स्पेस और एंट्रप्रेणर स्थिप तक हम हर छेत्र में माताओं बहनों बेटियों को नए आउसर देने के लिए काम करेंगे बीते देस वर्षों में आपने देखा है हमने मेडिकल कॉलेज के संग्या दो गुने की है एम्स की संग्या तीन गुने की है स्वरोजगार और स्टार्ट उसमें एतियासिक बड़ोत्री हुई है हमने भारत को दुनिया का सब दूसरा सबसे बड़ा मोबाइल मैनुफेक्चर बनाया है अब इलेक्रोनेट्स सेमिकंडक्टर और ऐसे नए सेक्टर्स में और तेजी से काम किया जाएगा हमने देश के डिफेंस प्रोडक्षन और एक्सपोर्ड को बढ़ाने का प्यास किया है हम तब तक नहीं रुकेंगे जब तक देश का डिफेंस सेक्टर आत्म निर्भर नहीं बन जाता हम अपने युवाओं को सिख्षा रोजगार स्वरोजगार हर शेत्र में ससक्त करेंगे किसानों के लिए बीच से बाजार तक आदुनेक नीतियों को बनाने का काम और प्रास्विक्ता पर होगा बलहन से लेकर खाड़ पेल तक हम अमारे किसानों को हर शेत्र में आत्म निर्भर बनाने के लिए काम करते रहेंगे साथियों आने वाला समय ग्रीन एरा है हरी त्यूक का है आज भी हमारी सरकार की नीतियां प्रगती प्रक्रती और संस्कृती के समागम की है हम ग्रीन इंडिस्ट्रियाजेशन पर निवेश बढ़ाएंगे ग्रीन एनर्गी हो या फिर ग्रीन मोबिलिटी हम भारत को सबसे आगे ले जाएंगे भारत को दुनिया की तीसरी बड़ी एकनमी बना लिक लिए एन्डिस सरकार पूरी शक्ती से काम करेगी भाई और भेनो आज का भारत वैश्विक समाधान का हिस्सा भी बन रहा है हमने कोरोना के दोरान देखा है कि कैसे भारत की वैक्सिन केपिसिटी ने दुनिया को संकट से बचाने में मदद की हमारे चंद्रयान ने चंद्रमा के साउथ पोल पर लेंडिंग करके स्पेस एस्पोरेशन के नए रास्ते खोले हैं क्लाइमेट चेंग से लेकर फूड सिकुरिटी तक जो भी विशय दुनिया के सामने है भारत उनके लिए काम करना अपनी जिम्मेदारी समझता है भारत ग्लोबल सप्लाइज चेंग को स्टैबिलिटी और डाइवर्सिटी देना भी अपना दाइट्व समझता है इसलिए भारत आज विश्व बंदू के रुप में सबको गले लगा रहा है मुझे विश्वास है मजबुद भारत मजबुद दुनिया का एक मजबुद स्तंब सिद्ध होगा साथियों 21 सबी के भारत को आगे बढ़ना है तो उसे करप्षन पर भी लगातार तेज प्रहार करना ही होगा डिजिटल इंडिया और टेक्नोलोजी ने करप्षन का नेक रास्ते बंद किये है लेकिन ये भी सच है कि करप्षन के खिलाब लड़ाई दिनो दिन कठीन हो रही है राज नेतिक स्वार्ट के लिए जब करप्षन का महिमा मनन सुरू हो जाए और इसमें निरलज़ता की सारी हदे पार हो जाए तब करप्षन को बहुत ताकत मिल जाती है इसलिए तीसरे कायरकार में एंडिये सरकार का बहुत ज्यादा जोर हर तरह के करप्षन को जड़ से उखार फैंकने का होगा भाई और बहनों भाज पागे हर कार करता के लिए हमेशा से दल से बड़ा देश रहा है सेवा भाव से बड़ी राजनीति कोई नहीं हो सकती इसलिए हमें सेवा भाव को सर्वोपरी रखने की प्रंपरा को निरंतर मजबूत कर रहा है भाज पागा कार करता जन अकांचाओ जन भावन आओ और जन अपेक्षाओं का प्रतलिवित्व करता है और यह हम कभी भूल नहीं सकते है जरूरी है कि समाज के हर वर्ग से और हर ब्यक्ति से हम निरंतर संबाद करते रहें साथियों कुछी दिनों में देश छत्रपति सिवाजी महराज के राज्या विशेक की 350 वी वर्षगाट बनाएगा उनका जीवन अपने आप में इस बात की प्रेणा है कि देवपत पर अडिक कैसे रहा जाता है अपने धेपत में भी हमारी महनत में कोई कमी न आ रहे हम पुरी निस्टा से पुरी मांदारी से देश की सेवा करते रहे हमारे जीवन की ये बहुत बड़ी कसोडी होनी चाहिए हम सभी मिलकर देश के लिए काम करे हम देश हित्कों सर्वों परी रखे तभी हम अपने लक्षों को हासिल कर पाएंगे हमारा सम्विदान हमारी गाइडिंग लाइट है इसी साल हमारे सम्विदान के 75 वर्ष पुरे होने जा रहे है केंद्रे की एंडिये सरकार सभी राज्यों के साथ चाहे वो किसी भी दल की क्यों न हो मिलकर काम करेगी विश्षिद भारत के लख्ष के लिए हम खुब महनत करेंगे जम कर महनत करेंगे हमारे पास रुकने का ठमने का समय नहीं है ये राश्ट नीति के लिए एक जूट होकर आगे बढ़ने का समय है विश्चित भारत के हमें निरंतर बड़े फैसले लेने है भारत के उजबल भविश के लिए उत्तम फैसले भी लेने है छे दसक के बाद देश के मसदाताओं ने एक नया इत्यास रचा है छे दसक बाद किसी गड़बंदरन को एंडिये को लगातार तीसरी बार बेश की सेवा करने का आउसर दिया है जनता जनादन के साथ विश्वास का ये अटूत रिस्ता ये लोग तंत्र की बहत बड़ी शक्ती है आपका आशिरवाद नए उत्षा नए उमंग के साथ काम करने की हमारी उर्जा है मैं हमारे अध्यक्ष स्रमान नड्डा जी और संगठन की केंद्र की टीम संगठन की राज्जों की टीम जिले की टीम मंदल की टीम बूथ लेवल की कमिटी हो या पन्ना प्रमूथ नड्डा जी के नेत्रुत्व में अनेत चुनावतियों के बीच जिस हिम्मत के साथ जिस समर्पर भाव से राश्ट्र प्रथम के मंत्र को जीते हुए इस चुनावी जंग में केंडिय को बिजय दिलाई है वे सब के सब अनेक अनेक अभिनेंदन के पात्र है मैं आज देश वाचियों ने मुद्पर बहुत बड़ी कृपा की है भारतिय जंता पार्टी पर बहुत बड़ी कृपा की है एंडिय पर बहुत बड़ी कृपा की है मैं 140 करोर देश वाचियों का पुना आभार व्यक्ता करता हूँ मैं हमारे एंडियर के सभी साथ्यों का भी रजय से बहुत-बहुत अभिनन्दन करता हूँ मैं इस देश के महान लोकतंत्र को महान समिजान को फिर सद्धपुरवग नमुन करता हूँ मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की भारत माता की बंदे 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 मर्क बहुत pleasant अच्छान है टो खत्म हुआ हैं इंतिजार अब भाच्पा की सरकार बन चुकी हो इसके एलान प्रिधानमंत्री नरिदमोदी ने इने अपने भाशन की प्याम मोदी अपसे कुछ ज़े पहले आप उनको सुन रहे थे अपने संबोधन को लेकर अपने भाशन के दोड़ान अपने मा को याद करते हैं भावुक हुए मा के जाने के बाद ही मेरा पहला चुनाव था लेकिन देश ने कमी महसूस नहीं होने दी पीम मोधी के संबोधन में इन बातों का जिक्र हुआ है कि मा के जाने के पार देश ने उनका साथ दिया है और मा की जो कमी है वो महसूस नहीं होने दी जिस तरहां से जो यहाँ पर भहुमत है उसको लेकर जानकाई सामरी आई अपने भाशन के दुरान मा को याद करते हुए प्रधान मंत्री नरेंद मोधी भावुख हुए क्योंकि प्रचंड जीत है भारती जनता पार्टी का कहना की प्रचंड जीत है और जो समर्थन है जनता का वो भारती जनता पार्टी को एंडिये को मिला है 291 सीट और यहाँ पर आई एंडियाई को 234 सीट है तो पीम ने कहा कि मा के जाने के बाद क्योंकि ये उनका पहला चुनाव और चुनाव के दोरान उन्होंने भी ये इस बात का जिक्र किया था कई इंटर्व्यूज दिये थे और मा को याद भी किया था जिसके बाद आज ये जो रुजान है वो सामने आए मा के जाने के बाद पियमोदी का कहन कि देश ने उनका साद देश में लगातार अपने संपोधन में इस बात का जिक्र किया यह विक्सित भारत के मंत्र की जीत adaट का यह संबोधन और यह वक्सित भारत की जीत है क्योंकि विक्सित भारत को लेका संकल्पित है सरकार देश में लगातार तीसरी बार एंडी की सरकार बने जा रही प्रधान मंत्री नरिनमोदी ने देश के नाम ये संबोधन दिया और ये दिखे देश में लगातार तीसरी बार ND की सरकार जो है वो बनने जारी प्रिधान मंत्री नरिन मोदी ने अपने संबोधन में इस बात का जिक्र किया विक्सित भारत लक्षे के लिए हर राज्य सरकार के साथ मिला कर काम करेंगे और प्रिधान मोदी ने इस बात का भी जिक्र किया विक्सित भारत लक्षे के लिए हर राज्य सरकार के साथ मिला कर काम करेंगे और सबको साथ लेकर चलना ही भाजपा सरकार की पॉलिसी और इसका जिक्र पीम ने का करा विकसित भारत लक्षे के लिए सबको साथ लेकर चलेंगे हमारे पास रुकने का थमने का समय नहीं है पीम मोदी ने कहा कि हमारे पास रुकने का थमने का समय नहीं है क्योंकि इंतिजार खत्म हो चुका है और सबी सीटों को लेकर जो तस्वीरे सामनी आये उसकी बाद पीम ने सम्बोधित किया और कहा कि हमारे पास रुकने का समय नहीं है थमने का समय नहीं है माग को याद करते हुए भावुख भी हुए विक्सित भारत से हमें निरंतर बड़े फैसले लेने हैं विक्सित भारत पर जोर दिया कहा कि विक्सित भारत से हमें निरंतर बड़े फैसले लेने हैं प्रधान म में भी और इस दिशा में जो मजबूती से सरकार है वो काम करेगी आगे पियम मोदी ने कहा कि समिधान हमारी गाइडिंग लाइट है पियम मोदी का कहना है कि समिधान हमारी गाइडिंग लाइट है क्योंकि समिधान को लेकर किस तरह से जो सियासत है बीते दिन देखने को मिल फुर्णी।